नमस्कार दोस्तों, Madhya Pradesh के Buxwaha जंगल में दो लाख पंद्रह हजार से ज्यादा पेड़ काटे जाने का खतरा है एक diamond mine के लिए। सरकार ने diamond माइनिंग की परमिशन दे दी है इस जंगल में, जहां पर ना सिर्फ पेड़ काटे जाएंगे बल्कि ढेरों एनिमल और प्लांट की स्पीशीज को इससे खतरा पहुंचेगा। टाइगर कंजर्वेशन पर इससे एक बुरा असर पड़ेगा। सात हजार से ज्यादा ट्राइबल लोगों के लाइवलीहुड्स छीने जाएंगे। और सबसे बड़ी बात शायद ये है कि वो एरिया ड्राउट प्रोन रीजन है, मतलब वहां पर पानी की सख्त कमी है और diamond माइनिंग एक वाटर इंटेंसिव प्रोजेक्ट होगा, बहुत ज्यादा पानी लगेगा इस माइनिंग को करने में। दूसरी तरफ सरकार का दावा है कि इसमें कोई चिंता की बात नहीं है, हम जितने पेड़ काटेंगे उससे ज्यादा पेड़ और प्लांट कर देंगे और यहां पर लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी और इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी। तो कौन सही है यहां पर? आइए इस पूरी कहानी को गहराई से जानते हैं। एक ऐसी कहानी जो आज से पंद्रह बीस साल पहले शुरू हुई थी और एक ऐसी कहानी जिसमें BJP और कांग्रेस दोनों पार्टियों पर इक्वल ब्लेम जाता है। आइए जानते हैं। दिल्ली से करीब 650 किलोमीटर दूर Madhya Pradesh के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में यह Buxwaha का रीजन है, जहां पर एक Buxwaha जंगल है। यहां की टोटल पॉपुलेशन दस हजार लोग है अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, और यह बहुत ही सदियों पुराना जंगल है। हमारी कहानी जनवरी 2004 से शुरू होती है, जब Rio Tinto नाम की एक एंग्लो ऑस्ट्रेलियन कंपनी डिस्कवर करती है कि इस एरिया के नीचे एक बहुत बड़ा diamonds का डिपॉजिट है। इस diamond के डिपॉजिट को नाम दिया जाता है बंदर, क्योंकि अपेरेंटली इस एरिया में बहुत बंदर पाए जाते हैं। अक्टूबर 2010 में ये company state support agreement sign करती है गवर्नमेंट ऑफ Madhya Pradesh के साथ। यह डिसाइड किया जाता है कि सरकार को 10% माइनिंग रॉयल्टी मिलेगी जो भी diamonds बेचे जाएंगे इस कंपनी के द्वारा और रिकवर करे जाएंगे इस साइट से, और 90% प्रॉफिट जो होगा वो Rio Tinto के पास जाएगा। एस्टिमेट किया गया कि 2.74 करोड़ कैरेट diamonds इस एरिया में पाए जाएंगे। बहुत ही बड़ा नंबर होता है ये, one of the biggest diamond deposits हो सकता है ये पूरे देश में। बोले तो पैसा ही पैसा। लेकिन आप खुश क्यों हो रहे हैं? आप खुश मत होइए, ये पैसा आपके पास थोड़ी जा रहा है। या 10% स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएगा उस एग्रीमेंट के हिसाब से, और 90% इस Rio Tinto कंपनी के पास जाता। टोटल एरिया जो था उस टाइम पर ये 971 हेक्टेयर्स का था। इन्हें 954 हेक्टेयर्स के लिए क्लियरेंस दी गई थी। उस वक्त ये अनुमान लगाया गया था कि 5 लाख से ज्यादा पेड़ काटे जाते, और इसके साथ में ही पन्ना टाइगर रिजर्व था, नेशनल पार्क था जहां पर टाइगर्स पाए जाते हैं। पन्ना टाइगर रिजर्व की लाइफलाइन है केन नदी, और यहां पर घड़ियाल पाए जाते हैं। इनफैक्ट केन घड़ियाल सेंचुरी भी यहां पर मौजूद थी। इसके बाद Buxwaha जंगल के अंदर अपना खुद का एक नेचर रिजर्व है जहां पर बड़ी अच्छी किस्म की वाइल्ड लाइफ और नेचर पाया जाता है। हमारा देश इन सारे नेचर के हीरो को खो देता कुछ कॉर्पोरेट और सरकारी प्रॉफिट के लिए, लेकिन फॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ।
Thanks to environmental activist Shehla Masood. समय था 2011, कांग्रेस सरकार सेंटर में थी। शैला ने इंडिया के होम मिनिस्टर को एक लेटर लिखा और एक रिटन कंप्लेन भी फाइल करी पार्लियामेंट की सिलेक्ट कमेटी को। दूसरी तरफ Madhya Pradesh के हाई कोर्ट ने जवाब मांगा स्टेट गवर्नमेंट और सेंटर गवर्नमेंट से कि क्यों यहां पर ग्रॉस वायलेशन हुआ है रूल्स एंड रेगुलेशंस का। Shehla Masood ना सिर्फ एक एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट थी बल्कि एक आरटीआई एक्टिविस्ट भी थी, जिन्होंने 2011 की अन्ना हजारे की एंटी करप्शन मूवमेंट में भी पार्टिसिपेट किया था। 16 अगस्त की बात थी, शैला अपनी आरटीआई के रिस्पॉन्स को कलेक्ट करने के लिए जा रही थी, अपनी गाड़ी में बैठी ड्राइव करने के लिए ड्राइवर सीट पर, कि अचानक से कुछ अनजान लोग सामने से आते हैं और उनकी हत्या कर देते हैं दिन दहाड़े। कई लोग सस्पेक्ट करते हैं कि इस मर्डर के पीछे Rio Tinto company, diamond mafia और कुछ लोकल BJP पॉलिटिशियंस का हाथ था। लेकिन Madhya Pradesh की उस वक्त की होम मिनिस्टर उमा शंकर गुप्ता इन एक्यूजेशंस को डिसमिस कर देती हैं। वो कहती हैं कि ये बड़ा अनफॉर्चुनेट था कि इनकी मौत हो गई, लेकिन कोई नहीं था सरकार में जो इन्हें मारना चाहता था। Rio Tinto के एक स्पोक्स पर्सन की तरफ से जवाब आता है, we condemn such acts of violence and loss of life, we can not understand why our name is being linked with this tragedy. वो क्लेम करते हैं कि Rio Tinto high ethical standards को फॉलो करते हैं। इसके बाद क्लेम किया जाता है कि शैला एक प्रॉपर्टी डिस्प्यूट की वजह से मारी गई है। Madhya Pradesh पुलिस पर ज्यादा भरोसा ना होने से इस केस को सीबीआई के पास हैंडओवर किया जाता है और सीबीआई रिजल्ट निकालती है इस केस का कि शायद यहां पर एक लव ट्रायंगल था जिसकी वजह से यह अनफॉर्चुनेट मौत हुई। लेकिन कहानी काफी डीप है, अगर आप पढ़ना चाहें तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा शैला की कहानी के। लेकिन अपने मेन टॉपिक पर वापस आएं तो प्रोटेस्ट इस माइन के खिलाफ कंटिन्यू रहता है। कई सारे एक्टिविस्ट और लोकल लोग जैसे कि फेमस कंजर्वेशनिस्ट वाल्मीकि थापर और एनजीओ पहल इस मूवमेंट को आगे जारी रखते हैं। मार्च 2016 में एक फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी डिक्लेयर करती है कि ये एरिया इनवायलेट कैटेगरी के अंदर आता है। क्यों? क्योंकि ये एक रिच फॉरेस्ट एरिया है और ये एक टाइगर कॉरिडोर है पन्ना टाइगर रिजर्व और एक और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बीच में। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी भी एक सिमिलर सी ही रिपोर्ट निकालती है। इस कमेटी की रिपोर्ट के बाद सरकार फाइनली इस माइनिंग की परमिशन को रिजेक्ट कर देती है। ये 2016 का समय है, याद रखिए Madhya Pradesh में शिवराज सिंह चौहान BJP की सरकार है। कंपनी रिस्पॉन्स में एक डेस्परेट अटेम्प्ट करती है कि कुछ एरिया में तो कम से कम माइनिंग करने दो, तो एक नया प्रपोजल सबमिट करती है जिसमें 76 हेक्टेयर्स की ही बात करी गई है। लेकिन फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी कहती है कि यहां पर भी माइनिंग करने के लिए जो हाई क्वालिटी फॉरेस्ट है इस पर बहुत बड़ा खतरा पहुंचेगा, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते लूज करना। तो अगस्त 2016 में Rio Tinto company finally give up कर देती है, कहती है कि ठीक है अब हमें प्रोजेक्ट आगे नहीं करना। ये डिसाइड करते हैं कि जितना भी अभी तक प्रोजेक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पर अवेलेबल है वो स्टेट गवर्नमेंट को हैंडओवर कर देंगे। चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने काफी कोशिश करी थी क्लियरेंसेस दिलाने की इस कंपनी को, लेकिन एक कमेटी की रिपोर्ट की वजह से अब ये प्रोजेक्ट शेल्फ कर दिया गया है। 7 फरवरी 2017 को फाइनल टाटा गुड बाय हो जाता है इस कंपनी का।
और जो भी ये चीजें थी वहां पर मौजूद इस कंपनी की, स्टेट गवर्नमेंट को हैंडओवर कर दी जाती हैं। तो हमारे forest, trees, rivers, wild life, tigers और ट्राइबल्स सबको बचा लिया गया। यहां पर एक हैप्पी एंडिंग हो जाती है हमारी कहानी में। लेकिन 2018 में Madhya Pradesh में इलेक्शंस होते हैं और कांग्रेस सरकार पावर में आती है। कमलनाथ बनते हैं नए चीफ मिनिस्टर और ये डिसाइड करते हैं कि इस प्रोजेक्ट को अब रिवाइव किया जाएगा। ये ऑक्शन करवाते हैं। इस प्रोजेक्ट की टोटल कैपिटल कॉस्ट एस्टिमेट करी गई है 2500 करोड़ रुपीस। अपॉर्चुनिटी है 55,000 करोड़ रुपीस कमाने की। ढेरों कंपनियां यहां पर बिडिंग करती हैं, Aditya Birla group, Adani group, Vedanta group, SL mining and industries limited और national mineral development corporation. Aditya Birla group इस बिड को जीत जाता है और 50 साल की लीज पर 364 हेक्टेयर्स ऑफ फॉरेस्ट लैंड इन्हें दिया जाता है जिसमें ये diamond माइनिंग कर सके। इस नए कॉन्ट्रैक्ट में, नई डील में ये सिस्टम है कि जो भी प्रॉफिट इस diamond माइनिंग से निकलेगा उसका 58% Aditya birla group के पास जाएगा अप्रोक्सीमेटली और 42% स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएगा। यहां जो भी कुछ हो रहा है उसे जरा थोड़े ब्रॉड सेंस में समझने की कोशिश कीजिए। एक देश में जो फॉरेस्ट्स होते हैं, जंगल होते हैं, पहाड़ होते हैं, नदियां होती हैं, इन पर किसका हक है? हर एक देश के नागरिक का। जो जंगल है उनसे हम सब सांस लेते हैं, तो देश के हर नागरिक का उन जंगलों पर हक होना चाहिए। लेकिन यहां पर किया क्या जा रहा है? एक सरकार बेसिकली डिसाइड करती है कि ये जंगल है यहां पर, हम इसे एक प्राइवेट कंपनी को बेच देंगे ताकि वो प्राइवेट कंपनी इस जंगल से अपना प्रॉफिट निकाल सके। 58% प्रॉफिट उनके पास जाएगा, उस प्राइवेट कंपनी के पास, जो अमीर लोग उस प्राइवेट कंपनी के ओनर्स हैं। 40% प्रॉफिट हम सरकार के पास जाएगा, हमारे पास। और जनता को क्या मिलेगा यहां पर? कहने के लिए कहेंगे कि आपको एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, लेकिन एम्प्लॉयमेंट से इनका मतलब है वो लेबर्स जो काम करेंगे diamond की माइनिंग करने में, जिन्हें अपनी मंथली वेज दी जाएगी जिससे वो बेरली अपना गुजारा चला सकते हैं। और उसका आउटपुट क्या होगा? यहां पर diamonds बनाए जा रहे हैं। diamond से क्या फायदा पहुंचता है देश को, देश के नागरिकों को? 99% लोगों को तो कोई फायदा नहीं पहुंचता। एक डेकोरेटिव लग्जरी आइटम है diamond. टॉप 1% लोगों के लिए थोड़ी लग्जरी के लिए अच्छी चीज मिल जाएगी उन्हें। मेरी राय में ये पूरा केस यहां पर एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है क्रॉनी कैपिटलिज्म से होने वाले नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस का, जिसकी बात मैंने कैपिटलिज्म वाले वीडियो में भी करी थी। यहां पर सरकारें हमारे नेचुरल रिसोर्सेज को बेच रही हैं, जिसका फायदा सिर्फ कुछ चंद लोगों को पहुंचता है। एज अ फन फैक्ट अगर मैं आपको बताऊं, Aditya birla group जो है 2004 और 2012 में ये टॉप डोनर था कांग्रेस पार्टी को। 2018 में भी Aditya birla group का नाम टॉप डोनर्स की लिस्ट में आता है BJP पार्टी के लिए।
उसके बाद से हमारी मोदी सरकार ने इलेक्ट्रल बॉन्ड्स पास करी ताकि ये जितनी भी पॉलिटिकल डोनेशंस करी जा रही है, कौन सी कंपनी किस पार्टी को डोनेट कर रही है, अब हमें नहीं पता चल सकता। इसका धन्यवाद करना है तो फिर से हमारे मोदी जी को ही करिए। यहां पर मनी बिगेट्स मनी वाली भी सिचुएशन आती है कि जिसके पास पहले से ही बहुत सारा पैसा है, सिर्फ वही इंसान इस diamond mine में इन्वेस्ट कर सकता है और पैसे कमाने के लिए। ऐसा तो है नहीं कि देश में किसी आम <laughs> आदमी के पास इतना पैसा हो कि वो इन diamond माइंस के लिए बिड कर पाए। तो सिर्फ जो पहले से ही बिलियनियर लोग होते हैं उन्हीं के पास इतना पैसा होता है, वही पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग दे सकते हैं ताकि यही पॉलिटिकल पार्टीज उनके प्रेशर में आकर जंगलों को बेच डालें और वही लोग फिर प्रॉफिट कमा सकते हैं। बोलीविया एक साउथ अमेरिका में देश है जहां की सरकार ने एक समय वहां की वाटर सप्लाई को भी प्राइवेटाइज कर दिया था। नतीजा यह हुआ कि जब प्राइवेट कंपनीज ने पानी पर अपना कंट्रोल जमाया तो उन्होंने दाम बढ़ा दिए और आम आदमी के लिए पानी पीना तक अनअफोर्डेबल बन गया, जिसकी वजह से बोलीविया में वाटर वॉर छिड़ गई। मतलब पानी को लेकर लोग लड़ाई करने लग गए वहां पर। क्या हम भी ऐसा ही चाहते हैं हमारे देश में हो? अब बुंदेलखंड का जो रीजन है Madhya Pradesh में, वो एक ड्राउट प्रोन रीजन है, वहां पर पानी की वैसे ही कमी है और अगर diamond माइनिंग करी जाएगी यहां पर, जो कि वाटर इंटेंसिव प्रोजेक्ट है, पानी बहुत ज्यादा लगेगा, तो क्या इससे आम जनता की पानी की सप्लाई पर असर नहीं पड़ेगा? क्या आम जनता को वहां पर सही तरीके से पानी मिल पाएगा? क्या उस एरिया में फ्यूचर में वाटर वॉर तो नहीं होगी? एग्जैक्ट नंबर्स की बात करूं तो एस्टिमेट किया गया है कि यहां पे जो प्रोसेसिंग प्लांट होगा माइन का, उसमें लगेंगे 5.9 million cubic metres water per year. एक क्यूबिक मीटर हजार लीटर पानी होता है, तो 590 करोड़ लीटर पानी हर साल इसमें खर्च किया जाएगा। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज है कि आउटपुट क्या निकलेगा इस सब का। सरकार कहती है कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। अब कौन काम करना चाहता है लेबर बन के diamond mine के अंदर? क्या आप काम करना चाहते हो? नहीं करना चाहते। क्या उन आदिवासियों से पूछकर देखा है जो उस जंगल में रहते हैं कि क्या वो अपना प्रोफेशन छोड़कर जो जंगल में काम करते आए हैं सालों से, जंगल के साथ रहते आए हैं, वो अपने जंगल से जुदा होकर एक diamond mine में काम करने लग जाए लेबरर बन के? उनसे पूछकर देखो जरा। इसके अलावा आउटपुट क्या निकल रहा है? diamonds निकल रहे हैं। अब diamonds की किसे जरूरत है? इंटरेस्टिंग बात यह है दोस्तों कि diamonds एक ऐसी चीज है जिसकी वैल्यू सिर्फ क्रिएट करी गई है, एक्चुअली में एग्जिस्ट करती नहीं। diamond इंडस्ट्री को दुनिया भर में एक्चुअली एक स्कैम कंसिडर किया जाता है, क्योंकि कुछ कंपनीज ने इतना कंट्रोल जमा रखा है diamond की सप्लाई के ऊपर, जैसे ही diamond के प्राइसेस नीचे गिरने लगते हैं वो अपनी सप्लाई को रोक देते हैं, कम कर देते हैं, जिससे कि diamonds की वैल्यू मेंटेन करी जा सके। ऊपर से ब्लड diamond जैसी फिल्मों ने diamond इंडस्ट्री में हो रहे कारनामों को बड़े अच्छे से एक्सपोज किया है। जरूर रेकमेंड करूंगा इस फिल्म को देखना आप।
लेकिन इसके बाद भी चलो कुछ लोग कहेंगे ठीक है diamonds निकलते हैं, कुछ लोगों को पसंद है diamond पहनना तो उन्हें पहनने दिया जाना चाहिए और diamonds को रहने दिया जाना चाहिए हमारी सोसाइटी में। तो इसके लिए भी एक बड़ा अच्छा सोल्यूशन है दोस्तों, आज के दिन lab में बनाए जा सकते हैं diamonds. Diamonds कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके लिए जंगल काटने पड़े, माइनिंग करनी पड़े, क्योंकि lab में बहुत अच्छी तरीके से सेम क्वालिटी के diamonds बनाए जा सकते हैं। diamond की कुछ कंपनीज हैं जो कहती हैं कि जो lab में बने diamonds हैं वो फेक हैं, नकली हैं, उतनी हाई क्वालिटी के नहीं हैं, लेकिन ये सब बकवास है, ये कंपनीज अपना प्रॉफिट बचाना चाह रही हैं। रियलिटी में diamond एक कार्बन का स्ट्रक्चर है, lab में उसी तरह का क्रिएट किया जा चुका है। इनफैक्ट सस्ता भी पड़ता है lab में बनाना। जो लेटेस्ट रिपोर्ट्स आई हैं उनके अकॉर्डिंग diamond को मैन्युफैक्चर करना lab में ज्यादा सस्ता पड़ता है और कुछ कंपनीज ने तो अब से प्रॉमिस भी किया है कि वो diamond की माइनिंग नहीं करेंगे, सिर्फ वो lab में ही diamond को बनाएंगे। और क्योंकि diamond कार्बन से बनता है, हवा में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर किया जा सकता है और lab में उससे diamond बनाया जा सकता है। अब इससे दो फायदे होंगे, एक तीर से दो निशाने। पहला तो यह है कि कहीं माइनिंग नहीं करनी पड़ेगी, जंगलों को काटना नहीं पड़ेगा, diamond माइंस वैसे भी बड़ी हानिकारक होती हैं एनवायरनमेंट के लिए। और दूसरा फायदा यह है, कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है जिससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करके उससे diamonds बनाने लग गए तो कार्बन डाइऑक्साइड भी कम करी जा सकती है। अब ये आइडिया आपको सुनने में ऐसा लग रहा होगा कि वाह क्या आइडिया है, कहने में अच्छा लगता है, प्रैक्टिस में पता नहीं कैसा चलेगा। मैं कोई अपने मन से बनाकर नहीं बोल रहा हूं, ये, ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो ऑलरेडी इंप्लीमेंट करी जा चुकी है सक्सेसफुली। कुछ कंपनीज ऑलरेडी ये करने लग रही हैं, कार्बन कैप्चर करके उससे diamonds बनाने लग रही हैं। तो इस वीडियो के एंड में ये मेरी सजेशन होगी Aditya birla group से, प्लीज इस ऑल्टरनेटिव को देखिए, diamond की माइनिंग को रहने दीजिए, बहुत ज्यादा नुकसान होगा इससे। ना सिर्फ जंगल काटे जाएंगे बल्कि पानी पर एक बुरा असर पड़ेगा, टाइगर रिजर्व्स पर एक बुरा असर पड़ेगा, हमारे ट्राइबल्स पर एक बुरा असर पड़ेगा। क्यों रिस्क लेते हो ये सब करने का? इस नए टेक्निक को अपनाइए, इन सॉल्यूशंस को इंप्लीमेंट कीजिए। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो।